ओ my God, इतने ज़्यादा बाल झड़ गए मेरे।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं anjana chauhan. कैसे हैं आप सब? रिजल्ट देखिएगा कि कितना अच्छा आपको रिजल्ट इसका मिलेगा। तो ठीक है, video पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे अच्छी अच्छी video मैं आपके लिए लेकर आती रहूंगी। दोस्तों,
दोस्तों, आज मैं जो आपको तेल बताने जा रही हूँ ना, वो आपके बालों की कायाकल्प कर देंगे। ये है नारियल तेल। नारियल तेल ले लीजिए और ठंडियाँ पड़ रही हैं, नारियल तेल में जो मैं डालने जा रही हूँ, मैंने बनाया था तो तेल बिल्कुल भी नहीं जमा था। पहले नारियल तेल से बताऊंगी, फिर उसके बाद सरसों के तेल से बताऊंगी। ये जो तेल है दोस्तों ना, कम से कम हफ्ते में दो से तीन बार आप अपने बच्चों के, अपने बड़ों को, जिसको भी लगाना लगाइएगा। आप कुछ दिन बाद देखेंगे अपने बालों का रिजल्ट। ये है प्याज। प्याज में दोस्तों सल्फर पाया जाता है, ये तो आप सब जानते ही हैं कि प्याज का हेयर पैक, प्याज का रस, प्याज, कच्ची प्याज, कच्ची प्याज जितना ज़्यादा फ़ायदा करती है, इसको अगर आप गैस में चढ़ा करके तेल बनाएंगे ना तो उसके जो गुण है ना थोड़े कम हो जाते हैं। कच्चे प्याज की जो महक है थोड़ी अच्छी नहीं लगती, लेकिन ये धूप में जब पक जाएगा तो उतना ज़्यादा प्याज की महक नहीं आएगी। डालना हो तो दो चार लौंग डाल दीजिएगा तो महक पूरी तरीके से बदल जाती है। दोस्तों, प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। ये बालों को झड़ने से रोकता है। प्याज सल्फर तो होता है, स्कैल्प का जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको तेज करता है ये, इसलिए प्याज का तेल बेस्ट है आपके बालों के लिए। ठीक है, तो कच्ची प्याज से ही मैं आज इसको बना रही हूँ। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको पकाना नहीं है। दूसरी बात यह है कि कांच के शीशी में ही बनाना है, प्लास्टिक में नहीं बनाना है। तीसरी बात यह है कि जब धूप निकले तेज तभी आप इसको बनाइए। जब बादल हो, धूप ना हो तो आप इसको बिल्कुल ना बनाइएगा, क्योंकि पहले दिन की धूप इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये तेल पक जाएगा तो ये तेल रुकेगा, मतलब दो से चार छः महीने ख़राब ही नहीं होता। आप ज़्यादा से ज़्यादा बनाएंगे। अगर ये मैं ना बनाई होती तो मैं आपको कच्चे तेल का मतलब प्याज का तेल ना बताती, क्योंकि बना है, ख़राब नहीं हुआ है। और बालों, मेरे बाल इतना ज़्यादा झड़ रहे थे कि ऐसे मैं निकालती थी ना तो मेरे बाल गुच्छों में निकल आते थे। अफसोस होता था कि मैं video बनाती हूँ और मेरे बाल इतने टूट रहे हैं। लेकिन ये तेल और जो दूसरा बताऊँगी, मतलब गजब का तेल है दोस्तों। मेरे बेटे का बाल झड़ना रुका, मेरी बेटी का और मेरा। तो मुझे लगा कि ये video तो भाई आप सबके तक लानी चाहिए। तो एक प्याज काट लीजिएगा। प्याज जितनी लाल हो उतना ही अच्छा है। ये बहुत ज़्यादा लाल प्याज नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, इसमें भी बहुत सारे गुण हैं। तो बस इसको क्या करना है, धूप में रखना है। रोज़ शाम को धूप से मतलब उठा लाना है, इसमें ओस नहीं पड़नी है और डेली इसको आपको चम्मच से चलाना है। अब इसमें kalonji methi मैं नहीं डाल रही हूँ इसलिए कि मैं सिर्फ प्याज का तेल बना रही हूँ। दो चार पत्ती हो सके तो आप करी पत्ता अगर आपके पास है तो आप करी पत्ता डाल दीजिए, दो चार लौंग डालना चाहें तो आप डाल दीजिए। करी पत्ता का भी काम है बालों को झड़ते हुए बालों को रोकना। तो करी पत्ता बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे, हर चीज़ में लगता है, खाओ, खाने में, तड़के में, तेल में, हर चीज़ में, पैक में, हेयर पैक में करी पत्ता डाल ही देती हूँ मैं।
तो बस ये तेल आपका बन के रेडी हो जाएगा एक हफ्ते बाद। एक हफ्ते बाद ये तेल लगाने के लायक हो जाएगा। करी पत्ता मैंने डाल दिया है और आप जब ये पक जाएगा तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, इस चीज़ की गारंटी मैं लेती हूँ। और आप चाहें तो इसमें आधा सरसों का तेल मिला सकते हैं, नहीं चाहें तो आप सिर्फ नारियल तेल में ही बना सकते हैं। चाहें तो आप इसमें थोड़ा सा दो चार चम्मच कैस्टर ऑयल भी मिला सकते हैं, जो कि आपके बालों के लिए कैस्टर ऑयल वरदान है। करी पत्ते को भी मिला लीजिए, ठीक है। ये बेस्ट तेल आपका बन गया है, एक हफ्ते बाद रेडी हो जाएगा। और तेल को नीचे पड़ा रहने दीजिए, ऊपर से आप तेल को लगाते रहिए, इसको छान के फेंकिएगा नहीं अभी। उसके बाद जैसे ही तेल कम हो जाए आप इसमें फिर से नारियल तेल डाल दीजिएगा और इसको फिर से धूप में रख दीजिएगा। ये प्याज जो है कम से कम इसको दो बार तेल आप इसमें डाल के पका सकते हैं, इतनी जल्दी इसका जो प्याज है वो ख़राब नहीं होता है। तो मैं तो नहीं फेंकती हूँ, आप मैं इसमें दोबारा तेल इसमें डाल देती हूँ। तो आप भी ऐसा करिए, ठीक है, कर सकते हैं आप, ठीक। अब मैं दूसरा तेल जो आपको बताऊँगी वो बताऊँगी दोस्तों सरसों के तेल में। सरसों के तेल में तो ये कांच की शीशी मैंने ले ली है, इसमें तेल ख़त्म हो गया है, मैं इसको धोऊंगी नहीं, ऐसे ही रहने देती हूँ। तो बस इसी में बना लेती हूँ, क्योंकि धो फिर सुखाओ, ज़रा सा भी अगर गीला रह गया तो तेल ख़राब हो जाता है। तो बस इसी में ले लेती हूँ सरसों का तेल, शुद्ध तेल है ये, चक्की का बढ़िया शुद्ध तेल मैंने मंगाया है, मेरे अपने मायके से लेकर आया। शुद्ध तेल अगर है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो ये बाल बहुत जल्दी ये तेल चिपचिपाने लगता है अगर नकली तेल होता है। तो इसमें मैं डालूंगी करी दोस्तों करी पत्ता में प्रोटीन पाया जाता है, कैरोटीन पाया जाता है, ये मतलब भरपूर मात्रा में इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन पाए जाते हैं जो बालों को डैमेज होने से बचाता है। करी पत्ता में iron, calcium, vitamin B, vitamin B twelve पाया जाता है। ये आपके बालों को लंबा करता है, घना करता है और बाल झड़ने से रोकता है करी पत्ता। और आप ये भी कर सकते हैं methi, kalonji और करी पत्ता को आप भून कर रख लीजिए और उसको सुबह सुबह एक चम्मच खाइए और शाम को एक चम्मच खाइए, फिर देखिएगा इस तेल से बेहतर रिजल्ट आपको उससे मिलेगा। ठीक है, दोनों चीज़ करेंगे तो और ज़्यादा मिलेगा। अब इसमें मैं डालूंगी methi. methi को आपको क्या करना है कि आपको थोड़ा सा दरदरी कर लेना है, ऐसे खड़ी methi मत डालिएगा क्योंकि वो उसका जो अर्क है ना बहुत जल्दी नहीं आती, थोड़ा सा कुचकुचा लीजिएगा, इस मिक्सी में एक बार चला लीजिएगा। तीन चम्मच मैंने इसमें methi डाला है क्योंकि भाई तेल बहुत जानदार बन रहा है तो इसमें जान तो डालनी है methi और kalonji की। kalonji, methi और kalonji दोस्तों ऐसा कोई कल्चर नहीं है, कहीं ऐसा नहीं है जहां methi और kalonji को कोई नहीं जानता है कि बालों के लिए भी अच्छा है और आपके सेहत के लिए, डायबिटीज़ के लिए तो methi सभी कोई जानते हैं। तो ठीक है, kalonji में भी यही सब चीज़ें गुण पाए जाते हैं। झड़ते बाल को रोकने के लिए, गंजे हो चुके बालों पे एक kalonji ऐसी चीज़ है, प्याज ऐसी चीज़ है कि जो दोबारा बाल ला सकते हैं। अगर किसी का मतलब हार्मोन्स के चेंज की वजह से बाल आपके टूट रहे हैं तो बात अलग की बात है। अगर बाल जो है कमज़ोरी से टूट रहे हैं तो ये अंदर तक, ये तेल जड़ के अंदर तक जा कर के आपके जो बाल टूट चुके, बेजान हो चुके, हल्के हो चुके हैं, उनमें कोई जान नहीं रह गई है, उनमें ये जान लाएगी kalonji और methi का तेल। ठीक है, आप जड़ों में इसको हफ्ते में तीन बार आपको लगाना है, जड़ तक बाल जाए इसलिए आपको ठोंकना है, मतलब लगा करके उंगलियों से अच्छी तरीके से मसाज करना है। तो इसमें तीन चीज़ हो गई हैं और तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से आप मिला लीजिए इसको। ठीक है, अब आप चाहें इसमें तो आप लौंग इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला है। तो इसी तरह से तेल बनाइए दोस्तों। ये तेल मेरे बालों को इस तरीके से झड़ना रोकना है, तो मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि इस तेल की वजह से मेरे बाल झड़ना इतनी अच्छी तरीके से रुक गए हैं। मतलब दो चार पंद्रह बाल तो सबके टूटते हैं, चाहे आप कुछ भी लगाइए, कुछ भी करिए, कोई ऐसा नहीं कर सकता कि एक भी बाल नहीं टूटते हैं, ऐसा हो नहीं सकता। ठीक है, तो कंघी मोटी कंघी से करिए, कभी पतली जो दांत वाली कंघी होती हैं उस कंघी का यूज बिल्कुल ना करें। जो मोटे दांत वाले मोटी मोटी कंघी आती है ना, तो उस कंघी से अपने बाल को कंघी करें। रात में चोटी बांध कर ही सोएं, जूड़ा लगा के सोएं, या तो पिन जूड़ा लगा लीजिए, या तो सबसे अच्छा तरीका है चोटी। जब मैं चोटी बांध के सोती हूँ ना, जब मैं सुबह खोलती हूँ तो बाल एकदम सुलझे हुए होते हैं, बिल्कुल भी बाल नहीं टूटते हैं, दो चार पांच बाल के अलावा। कभी भी बाल खोल के सोएंगे तो दुगना तेज़ी से बाल आपके टूटेंगे। ठीक है, गीले बालों में कंघी नहीं करनी है, हफ्ते में तीन बार ये तेल लगाना है। करी पत्ता और methi, kalonji, इसका एक पाउडर बनाइए और सुबह एक चम्मच, शाम को एक चम्मच। ये सब बाहरी चीज़ें हैं जो लगाया जाता है, लेकिन अंदर अगर आपकी कोई कमी हो गई है तो वो पूरा करेगा खा, मतलब खाने से। वीडियो को लाइक करिएगा।